Hi friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ स्ट्रीट स्टाइल आलू टिक्की चाट, वो भी घर पे। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार हो जाता है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए अब हम बनाते हैं।
चाट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ आलूओं को बॉईल कर लिया हुआ ये आप देख सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग टू आलू बॉईल कर ले जितने आपको चाहिए। तो चलिए अब हम बनाते हैं चाट। तो सबसे पहले मैं एक बाउल ले लेती हूँ। बाउल में मैं घिसनी ले लूँगी और इस घी घिसनी की सहायता से हम अच्छे से घिस लेते हैं आलू को। इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, इसलिए हम आलू को घिस लेते हैं। तो यहाँ पे आलू घिस कर रेडी हो चुकी है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी कॉर्नफ्लावर। तो मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर का यूज़ कर रही हूँ। कॉर्नफ्लावर यूज़ करने के बाद अब जो है मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ आलू के साथ। कॉर्न तो यहाँ पे आलू हमारा एकदम अच्छे से मिक्स हो गया कॉर्नफ्लावर के साथ, आप देख सकते हैं। तो इसके अब हम छोटे छोटे टिक्की की पीसेस कर लेते हैं। आपको जितनी बड़ी टिक्की चाहिए आप उसी हिसाब से इसको कट कर लें। तो मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से टिक्की बना ली हुई है। तो मैंने यहाँ पे सारे टिक्कियों को बनाकर रेडी कर लिया हुआ है। तो इसके बाद अब हम इसे साइड में रख देंगे और अब हम मीठी दही बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक मैं कटोरी ले लूँगी, उसमें मैं दही ऐड कर लूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग टू दही ऐड कर लें। दही ऐड करने के बाद मैं इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले थोड़ा सा चीनी ऐड कर दूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट ऐड कर दूँगी। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है। ये मीठी दही बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। देखिए दही एकदम स्मूथ हो चुका है दही हमारा, तो मीठी दही बनकर रेडी हो चुकी है। इसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ चने की दाल को भिगोकर रख लिया हुआ था। उसके बाद मैंने हल्का सा इसे बॉईल कर लिया हुआ है। इसके बाद मैं एक पैन ले लूँगी। पैन में यहाँ पे मैं थोड़ा ऑयल ऐड कर लेंगे और ऑयल को हम एकदम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी हींग, थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर दूँगी चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम मसालों को दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं। जैसे ही मसाले हमारे भुन जाएँगे, गैस को हम गैस को हम लो फ्लेम पे रखेंगे और इसके बाद जो हमने चना को दाल को रखा हुआ था उसे हम इसी में ऐड कर लेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हम दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से पका लेते हैं ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो चना दाल में बहुत ही अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारे चना दाल हो गए हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट और इसे कंटिन्यू चलाते हुए अब हम इसे मैश कर लेंगे।
तो मैं यहाँ पे हल्का हाथों से इसे मैश कर लेती हूँ। तो यहाँ पे सारे दाल को मैश कर लिया हुआ है। दाल हमारा एकदम रेडी हो चुका है फिलिंग के लिए। अब मैं इसे एक कटोरी में निकाल लूँगी और चलिए अब हम इसे फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमने टिक्की बनाकर रखी हुई थी आलू की, उसे ले लेंगे और अब हम इसमें चने की दाल को फिल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एक टिक्की ले लेती हूँ, इसको अच्छे से डिप करके इसमें चने की दाल की फिलिंग को हम ऐड करेंगे और अब हम इसे अच्छे से बंद कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे बंद कर दिया हुआ ये आप देख सकते हैं। और अब हम इसे हल्के हाथों से दबा देंगे तो ये टिक्की हमारी बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। आप इसी तरीके से सारे टिक्की को फिल कर लें। इसके बाद हम तो यहाँ पर सारी टिक्की बनकर एकदम रेडी हो चुकी है फ्राई के लिए। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक तवा ले लूँगी। तवा में हल्का सा तेल हम ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल ऐड किया हुआ और चारों तरफ़ अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। इसके बाद एक एक करके टिक्की हम ऐड कर देते हैं तवे में और एक साइड अच्छे से भून जाने देते हैं। जैसे ही एक साइड पक जाएगी, हम दूसरे साइड भी इसे अच्छे से पलट कर अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे दोनों तरफ़ सेक कर पका लेंगे। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारी टिक्की फ्राई होना स्टार्ट हो चुकी है। तो ये देखिए, टिक्की का कलर एकदम ही चेंज हो गया, वो एकदम अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तब एक एक करके टिक्की को हम दबाकर फ्राई कर लेंगे ताकि जो ये एकदम अच्छे से फ्राई हो सके। तो मैं सारे ही टिक्कियों को दबा दूँगी इस तरह से और तवे पे फिर से दो से तीन मिनट के लिए टिक्की को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो दो से तीन मिनट बाद टिक्की हमारी एकदम सिक कर रेडी हो चुकी है। तो अब जो है मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ और थोड़ा सा ठंडा हो जाने देती हूँ। आप चाहे तो इसे गर्म भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम चलिए टिक्की को टिक्की को निकाल लिया हुआ है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक प्लेट ले लूँगी। प्लेट में जो हमने टिक्की को बना कर रखी हुई थी वो ऐड कर लेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो हमने मीठी दही बना के रखी हुई थी, वो हम ऊपर से ऐड कर देते हैं। आप अच्छे से स्प्रेड कर ले दही को। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी हरी चटनी। इसके बाद ऐड कर दूँगी मैं इसमें मीठी चटनी। मीठी चटनी ऐड कर लेने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा अनारदाना। अनारदाना ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा भुजिया भी ऐड कर दूँगी ऊपर से। इससे जो है चाट का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे टिक्की चाट बनकर हमारा एकदम रेडी हो चुका है स्ट्रीट स्टाइल। अगर आप सबको ये रेसिपी पसंद आई होगी तो आप अपने अपने घर में बनाइएगा और एक बार इसे ट्राई कीजिएगा।
तो होप गाइस आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video.